चुनावी दिनों में akhilesh yadav ने MP का दौरा किया और आदिवासी के घर खाना भी खाया। 2018 के चुनाव में बावन सीटों पर चुनाव लड़ने वाली समाजवादी पार्टी सिर्फ एक सीट पर जीत हासिल कर पाई थी। madhya pradesh विधानसभा चुनाव के लिए मतदान संपन्न हो गए हैं और अब सभी को बेसब्री से मतगणना का इंतजार है। अलग-अलग एग्जिट पोल्स में भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस को लेकर अलग-अलग दावे किए गए हैं। इस बीच समाजवादी पार्टी को लेकर भी कई कयास लगाए जा रहे हैं। साल 2023 में समाजवादी पार्टी ने madhya pradesh में छियालीस सीटों पर चुनाव लड़ा। इस बार भी समाजवादी पार्टी ने किस्मत आजमाई है। चुनावी दिनों में राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने MP का दौरा किया और आदिवासी के घर खाना भी खाया। इतना ही नहीं, समाजवादी पार्टी नेता ने राज्य की भारतीय जनता पार्टी सरकार पर निशाना साधा और कहा कि madhya pradesh में महिला सुरक्षा को लेकर सरकार संजीदा नहीं है। हालांकि इस चुनाव में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच जमकर तू-तू मैं-मैं भी हुई। कांग्रेस की MP इकाई के अध्यक्ष कमलनाथ ने तो यहां तक कह दिया था कि अरे यार छोड़ो अखिलेश वखिलेश। आंकड़ों के जरिए बात करें तो साल 2018 के विधानसभा चुनाव में बावन सीटों पर चुनाव लड़ने वाली समाजवादी पार्टी सिर्फ एक सीट पर जीत हासिल कर पाई थी और पैंतालीस सीटों पर उसकी जमानत तक जब्त हुई थी। पार्टी को कुल मतदान में से चार लाख छियानवे हजार पच्चीस वोट ही मिले थे, यानी कुल मतदान का सिर्फ एक दशमलव तीन शून्य फीसद हिस्सा ही पार्टी हिस्से में गया था। पार्टी को साल 2018 के चुनाव में नोटा से भी कम वोट मिले थे। पांच सीटों पर समाजवादी पार्टी नंबर दो पर आई थी। क्या कहते हैं एग्जिट पोल्स के आंकड़े? साल 2023 की विधानसभा चुनाव में आए एग्जिट पोल्स में समाजवादी पार्टी के लिए चिंता वाली बात है। ABP, C voter, news 24, Chanakya, Aaj Tak, Axis, Republic, Matrize और टाइम्स now ETG के सर्वे में समाजवादी पार्टी को शून्य सीटें दी गई हैं। madhya pradesh में दैनिक भास्कर ने बीजेपी को पंचानवे से एक सौ पंद्रह सीटें और कांग्रेस को एक सौ पांच से एक सौ बीस सीटें मिलने का अनुमान जताया है, जबकि India Today, Axis My India ने बीजेपी को एक सौ चालीस से एक सौ बासठ, कांग्रेस को अड़सठ से नब्बे सीटें देने का अनुमान जताया है। इंडिया टीवी, सीएनएक्स ने भी बीजेपी को एक सौ चालीस से एक सौ उनसठ सीटें, जबकि कांग्रेस को सत्तर से नवासी सीटें मिलने का अनुमान जताया है। टुडेज चाणक्य ने अनुमान जताया है कि बीजेपी को एक सौ इक्यावन, इस आंकड़े से बारह सीटें कम या ज्यादा हो सकती हैं और कांग्रेस को चौहत्तर, इस आंकड़े से भी बारह सीटें कम या ज्यादा हो सकती हैं। जन की बात के एग्जिट पोल में बीजेपी को सौ से एक सौ तेईस सीटें, कांग्रेस को एक सौ दो से एक सौ पच्चीस सीटें, जबकि रिपब्लिक टीवी मैट्रिक्स ने बीजेपी को एक सौ अठारह से एक सौ तीस और कांग्रेस को संतानवे से एक सौ सात सीटें मिलने का अनुमान जताया है। टीवी नाइन भारतवर्ष पोलस्ट्रैट के एग्जिट पोल के मुताबिक बीजेपी को एक सौ छह से एक सौ सोलह और कांग्रेस को एक सौ ग्यारह से एक सौ इक्कीस सीटें मिल सकती हैं। टाइम्स now ETG ने बीजेपी को एक सौ पांच से एक सौ सत्रह सीटें, जबकि कांग्रेस को एक सौ नौ से एक सौ पच्चीस सीटें दी हैं। यूपी में कांग्रेस दिखाएगी आंख क्या? माना जा रहा है कि समाजवादी पार्टी इंडिया अलायंस में अपनी मजबूती और ज्यादा दम के साथ पेश करने के लिए MP चुनाव में एक्टिव थी। यूं तो पहले भी समाजवादी पार्टी के विधायक MP विधानसभा में चुनाव जिस तरीके से हुए थे, जीत करके जाते थे, लेकिन इस बार की परिस्थितियां अलग मानी जा रही हैं। लेकिन एग्जिट पोल्स के मौजूदा आंकड़ों से समाजवादी पार्टी के लिए स्थिति अच्छी नहीं दिख रही। अगर यही आंकड़े परिणामों में तब्दील हो गए तो यूपी में कांग्रेस को सबक सिखाने की कोशिश पूरी नहीं हो पाएगी।